Hello friends, welcome to Rachana Rasoi recipe. तो आज हम बनाने जा रहे हैं करौंदा और हरी मिर्च का अचार। यहाँ पर हमने रेड वाला करौंदा लिया है। अचार के लिए आप रेड वाला करौंदा ही लें, ग्रीन वाला करौंदा थोड़ा कसैला रहता है तो उसका अचार भी अच्छा नहीं लगता। ये हमने मोटी मिर्च ली है। मोटी वाली जो मिर्ची आती है वो कम तीखी रहती हैं। आप अगर ज़्यादा तीखा खाना चाहते हैं तो आप पतली वाली मिर्च लें, जो पतली वाली तीखी मिर्च आती हैं। तो यहाँ हमने कढ़ाई चढ़ा लिया था, इसमें डालेंगे सौंफ एक चम्मच, आधा टेबल स्पून डालेंगे मेथी दाना और एक टेबल स्पून डालेंगे सरसों। आप पीली सरसों भी ले सकते हैं। आधा टेबल स्पून जीरा डालेंगे। बस इसमें ज़्यादा मसाले नहीं जाते हैं, बहुत कम ही मसाले जाते हैं। तो इसको हम दो मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लेंगे। आप दो घंटे के लिए धूप भी दिखा सकते हैं, तो ड्राई रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मसालों में जो नमी रहती है वो ख़त्म हो जाती है रोस्ट करने से। तो इसको ठंडा होने देंगे मसालों को। और वापस से हमने कढ़ाई में एक कप तेल ले लिया है। ये सरसों का तेल है। तो आप कोई भी अचार बनाएं तो सरसों के तेल में ही बनाएं, उसमें बहुत ही अच्छा अचार बनता है। तो यहाँ पर वापस से हमने सरसों के तेल को थोड़ा ठंडा कर लिया है। धुआं उठने तक हमको गर्म करना है। उसके बाद ठंडा करने के बाद हमें हींग और ये कलौंजी, सौंफ, सरसों थोड़ा-थोड़ा करके डालना है। ये खड़े मसाले का टेस्ट भी अचार में बहुत ही अच्छा आता है। उसके बाद हम ये करौंदा और हरी मिर्च डाल देंगे। उसके बाद डालेंगे एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर, आधा टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, नमक डालेंगे। उसके बाद ये मसाले जो हमने पीस कर रखे थे वो डाल देंगे। तो करौंदा को और हरी मिर्च को काट कर हमने नमक डालकर एक दिन के लिए रख दिया था, उसमें पूरा पानी रिलीज हो गया था। उसके बाद हमने उसको पंखे में दो घंटे सुखा लिया था। उसके बाद हम ये अचार बना रहे हैं। तो यहाँ हमने विनेगर भी डाल दिया है, इससे अचार ख़राब नहीं होते हैं। तो ये देखिए हमारा अचार बनकर रेडी हो गया है। तो आप इस मौसम में ये अचार बनाइए। अभी मार्केट में करौंदा आ गया है बढ़िया। तो आप बरसात के मौसम की रेसिपी है ये, तो इस मौसम में आप ज़रूर से ये अचार बनाइए। और मेरी रेसिपी कैसी लगी आपको कमेंट में बताइए। धन्यवाद।